Nitish Kumar Janta Darbar में बैठे हुए थे और उसके पास एक लड़का पहुंचता है और कहता है कि मेरा नाम भी नीतीश कुमार है। और उसके बाद मुख्यमंत्री जी हंसते हुए कहते हैं कि अच्छा, बस स्पेलिंग ही तो गलत है, बाकी नाम हम लोग का सेम है। वो लड़का जनता दरबार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पास आया था और उस लड़के को ये चाहिए था कि उसके पिता का इंश्योरेंस का जो क्लेम है वो क्लेम हो जाए। और उसके बाद नीतीश कुमार मुस्कुराने लगते हैं और मुस्कुराकर वो अपने अधिकारियों से कहते हैं कि जल्दी से इस लड़के का काम करवा दीजिए। नीतीश कुमार जब से जनता दरबार करना शुरू किए हैं तब से देखिए एक अलग माहौल है। कल नीतीश कुमार ने चौसठ लोगों की फरियाद सुनी है और चौसठ लोगों का मामला निपटाने के बाद नीतीश कुमार हमको लगता है कि चैन से सोए होंगे। बाकी कल का एक मामला आया था जो हमको लगा कि बेहद जरूरी है, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना। वो ऐसा हथियार जिसको लेकर बिहार सरकार ने बहुत सारे दावे किए। कहा गया कि स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना लोगों के जीवन को बदल देगा। वो बच्चे जो आर्थिक रूप से संपन्न नहीं है, अगर वो लोग स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना का लाभ उठाते हैं तो वाकई में इनके लिए बेहतर है। लेकिन कल एक लड़की पहुंचती है नीतीश कुमार के पास और वो लड़की कहती है कि हुजूर देखिए, हम लोन लिए थे पढ़ाई के लिए चार लाख रुपए का और अभी हम आईजीआईएमएस में काम करते हैं एज अ नर्सिंग ऑफिसर। वो लड़की कोर्स की थी बीएससी नर्सिंग का और अभी आईजीआईएमएस में वो नर्सिंग ऑफिसर के रूप में तैनात है। वो लड़की आगे कहती है कि मेरे महीने का तनख्वाह जो है वो अट्ठारह हजार रुपए है। अट्ठारह हजार रुपए हमको महीना में मिलता है आ, सैलरी के तौर पर, लेकिन दिक्कत यह है कि दस हजार रुपया तो बैंक ब्याज के तौर पर काट लेता है। एकदम ध्यान समझिएगा इस बात को, क्योंकि हम जानते हैं कि बिहार के बहुत सारे बच्चों के साथ यही समस्या है। वो लड़की नीतीश कुमार को बताती है कि नियम के मुताबिक स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड का योजना का लाभ अगर कोई लड़की लेती है तो उसको मात्र एक परसेंट के ब्याज पर उसको ऋण मिल जाता है, लेकिन जो बैंक है वो दस परसेंट के चक्रवृद्धि ब्याज के हिसाब से लोन काट रहा है और अट्ठारह हजार हम कमाते हैं और महीने का दस हजार रुपया तो हमको बैंक में लोन चुकाने में ही लग जाता है। नीतीश कुमार बहुत ध्यान से इस बात को सुन रहे थे और नीतीश कुमार इस बात को पहली बार नहीं सुन रहे थे। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना लेने वाले कई लड़कों ने और लड़कियों ने ये कंप्लेन किया है कि उनसे जो लोन वापस लिया जा रहा है वो ब्याज बढ़ाकर लिया जा रहा है और इसी के चलते वो लोग जब कमा कम रहे हैं और ब्याज ही ज्यादा देना पड़ रहा है तो वो लोग परेशान हैं। उसके बाद नीतीश कुमार अफसरों को कहते हैं कि सबसे पहले इस बात का निपटारा कीजिए, उन बैंकों से बात करिए जो बैंक आपसे ज्यादा इस बात का ऋण वसूल रहे हैं और उसके बाद अगर आप इसका निपटारा कर देते हैं तो इन लोगों को सहूलियत होगी। बाकी खबर ये भी है कि उन सारे बच्चे जो जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के तहत लोन लेकर पढ़ाई कर रहे हैं वो लोग के साथ अगर ये परेशानी का सामना करना पड़ रहा है तो वो लोग आवेदन दे सकते हैं। आवेदन के साथ साथ उन्हें ये भी दिखाना है कि उन्होंने कितना लोन लिया, कब लोन लिया, क्या पढ़ाई की, कहाँ नौकरी कर रहे हैं, क्या सैलरी है, और उनको कितना चक्रवृद्धि ब्याज देना पड़ रहा है बढ़ा हुआ। अगर ऐसा होता है तो आप सीधा जाकर आवेदन दे सकते हैं और आवेदन देने के बाद आपकी समस्या को सुना जाएगा और उसका समाधान भी किया जाएगा। बाकी नीतीश कुमार के जनता जनता दरबार में कल चौंसठ लोग पहुंचे थे और उन लोगों ने अपनी अपनी फरियाद बताई। किसी का पेंशन रुका हुआ था तो किसी का इंश्योरेंस का क्लेम चाहिए था। कोई ये कह रहा था कि आंगनबाड़ी में गलती से बहाली हो गया तो कोई ये कह रहा था कि हमको नौकरी नहीं मिला। नीतीश कुमार ने बैठकर सारे लोगों की बातों को सुना। कुल चौंसठ लोगों के मामले का कल निपटारा किया गया। सारे अधिकारियों को वहीं पर फोन लगा दिया गया और फोन लगाकर सीधा निर्देश दिया गया कि इनके मामले को आप ठीक करिए। कल एक ऐसे व्यक्ति पहुंचे थे जो जो दोबारा नीतीश कुमार के पास जनता दरबार में गए थे और जनता दरबार में जाने के बाद उन्होंने नीतीश कुमार से गुहार लगाई और इस बात का रिक्वेस्ट किया कि जल्दी से मेरे मामले का निपटारा किया जाए और नीतीश कुमार ने उनके मामले को सुना भी और निपटारा भी कर दिया। जनता दरबार जब शुरू हुआ था तो कई तरह के आरोप लगे थे कि नीतीश कुमार अपना जनाधार खो चुके हैं, इसीलिए फिर से शुरुआत कर रहे हैं। लेकिन वाकई में जनता दरबार लोगों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। खुद मुख्यमंत्री से लोग मिलकर अपनी समस्याओं को बताते हैं, उसका निपटारा खुद मुख्यमंत्री उसी वक्त उस अधिकारी को फोन करके करते भी हैं और वाकई में लोगों को इससे बहुत सहूलियत होती है। बाकी इस पर कोई अपडेट आएगा तो आपको इत्तला करेंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।